अस्सलाम स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम scales of temperature को डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि लास्ट के लेक्चर के अंदर हमने टेम्परेचर को इन डिटेल पढ़ा था और ये भी था कि अगर हम अपना थर्मामीटर बनाना चाहें तो किस तरीके से बनाने के जो जनरल फीचर्स होते हैं वो क्या होते हैं, थर्मामीटर के टाइप्स कितने हैं, थर्मामीटर की जो अर्ली जो इंट्रोडक्शन था उसका वो भी हमने किया था। तो आज हम scales of temperature को डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हमारे पास आ जाता है celsius scale. सेल्सियस का स्केल हमारे पास क्या है, देखेंगे ये हमारे पास एक साइंटिस्ट है एंड्रियस सेल्सियस, इन्वेंटेड सेल्सियस और सेंटीग्रेड स्केल। एक एंड्रियस सेल्सियस नाम के साइंटिस्ट थे जिन्होंने इस स्केल को इन्वेंट किया था और इस, इस स्केल को अब हम सेल्सियस या सेंटीग्रेड स्केल कहते हैं। अब सेंटीग्रेड का मतलब क्या है, यानी कि divided into hundred. It means के आ, हम क्या करेंगे कि जो भी स्केल बनाएंगे उसके अंदर का जो डिवीज़न है वो कितने डिवीजन्स रखेंगे, वो डिवीजन्स हम हंड्रेड रखेंगे। अब देखेंगे उसके बाद हम आ जाते हैं fahrenheit स्केल के अंदर। अब Fahrenheit कौन थे हमारे पास, जर्मन फिजिस्ट थे। 1709 के अंदर इन्वेंटेड अल्कोहल थर्मोमीटर। 1724 के अंदर introduces the Fahrenheit temperature scale. सत्रह सौ चौबीस के अंदर इन्होंने Fahrenheit temperature scale को जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया। अब हम पहले यहाँ पर देख लेते हैं कि celsius scale क्या है। देखेंगे सेल्सियस हमने पढ़ा था कि दो जो है वो पार्ट्स होते हैं, एक लोअर साइड होता है, दूसरा जो है वो अपर साइड होता है। तो यहाँ पर हमने जो स्केल बनाया है वो वाटर के फ्रीजिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट पर बनाया। और जो बॉइलिंग पॉइंट है वो अपर साइड पर रखा है जो कि हंड्रेड सेंटीग्रेड है, और जो फ्रीजिंग पॉइंट है उसको हमने लोअर साइड पर रखा है जो कि ज़ीरो डिग्री है। और फिर इनके बीच के जो डिवीजन्स रखे हैं वो डिवीजन्स हमने कितने रखे हैं, हंड्रेड। एक और भी नीचे पार्ट है जिसको हम आगे डिस्कस करते हैं। सिमिलर वे में यहाँ पर हमारे पास Fahrenheit स्केल आ गया। अब Fahrenheit स्केल के अंदर आप देखें कि हमारे पास जो लोअर पार्ट है, अगेन ये भी हमने फ्रीजिंग ऑफ वाटर ही रखा है जो कि थर्टी टू Fahrenheit है, और जो बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर है वो हमने क्या रखा हुआ है, टू हंड्रेड ट्वेल्व जो है वो अपर साइड पर रखा हुआ है, यानी कि टू हंड्रेड ट्वेल्व Fahrenheit जो है वो हमारे पास बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर है, और थर्टी टू Fahrenheit जो है हमारे पास फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर है। डिवीजन्स यहाँ पर कितने हैं, वन एटी डिवीजन्स हैं। इस सेंटीग्रेड स्केल को हम सेंटीमीटर स्केल भी कहते हैं और Fahrenheit स्केल को हम इंच स्केल भी कहते हैं। इसी वजह से इनके जो है वो ज़ीरोज़ जो है वो एक दूसरे से मैच नहीं करते। इसके बाद आ जाता है हमारे पास kelvin scale. Lord William Thomson Kelvin invented Kelvin scale in 1848। 1848 के अंदर लॉर्ड विलियम थॉमसन Kelvin नाम के एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने kelvin scale को इन्वेंट किया था।
अब measure extremes of hot and cold, ये जो है वो हॉट एंड कोल्ड के जो एक्सट्रीम्स होते हैं उन्हें मेजर करता है। अब यहाँ पर ये जो ज़ीरो डिग्री है वो हमारे पास किसके बराबर होता है, एब्सोल्यूट ज़ीरो के बराबर होता है। सिमिलर वे में यहाँ पर भी आप देखें कि ये अगेन सेंटीमीटर स्केल आ जाता है एज लाइक सेंटी celsius scale. यहाँ पर इसने क्या किया है कि जो लोअर साइड है वो 273.15 Kelvin रख दिया है और अपर पार्ट जो है वो अपर साइड जो है वो 373.15 Kelvin रख दिया। डिवीजन अगेन इसने जो है वो हमारे पास कितने रख दिए हैं, डिवीजन इसने स्केल के अंदर 100 डिवीजन रख दिए। तो ये हमारे पास तीन स्केल्स आ जाती हैं। अब हम इनके बारे में मज़ीद जो है वो पढ़ते हैं। देखें यहाँ पर आप इस फिगर के अंदर देखें कि ये पार्ट तो हम अपने फर्स्ट पार्ट में पढ़कर आए हैं, यानी कि ये वाला हिस्सा जो है वो इसका हमने डिस्कस किया, upper and lower point. Upper जो है वो आ, हमारे पास वाटर बॉयल्स थे और नीचे जो है वो हमारे पास वाटर फ्रीजेस के पॉइंट्स थे। क्लियर? ये सेल्सियस हो गया, ये Fahrenheit हो, Kelvin हो गया, ये Fahrenheit हो गया। अब तीसरा जो पॉइंट है temperature scales के अंदर तीन पॉइंट्स होते हैं, दो तो हमने पढ़े कि लोअर और अपर, तीसरा जो पॉइंट होता है उन्हें हम कहते हैं एब्सोल्यूट जीरो का पॉइंट। यानी कि एब्सोल्यूट जीरो क्या होता है, the molecular motion ceases at absolute zero. Molecular जो मोशन होता है वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट जीरो के बराबर हो जाता है, यानी कि जितने भी मॉलिक्यूल्स होते हैं वो सब के सब किस में आ जाते हैं, वो सब के सब रेस्ट के अंदर आ जाते हैं, यानी कि उनकी काइनेटिक एनर्जी जीरो हो जाती है। तो Kelvin के अंदर ये एब्सोल्यूट जीरो किसके बराबर है, एब्सोल्यूट जीरो बराबर है minus two seventy three sorry Celsius और सेंटीग्रेड स्केल के अंदर ये हमारे पास बराबर होता है minus two seventy three centigrade के अंदर, और जो है वो Kelvin के अंदर ये बराबर होता है जीरो Kelvin के बराबर। Fahrenheit के अंदर ये बराबर होता है माइनस फोर सिक्सटी के बराबर, ऑलमोस्ट थ्री फिफ्टी नाइन भी पढ़ेंगे आप, फोर फोर फिफ्टी नाइन भी पढ़ेंगे और फोर सिक्सटी भी पढ़ेंगे। तो ये जो है वो हमारे पास एब्सोल्यूट ज़ीरो आ जाते हैं, यानी कि यहाँ पर temperature पहुँचने के बाद ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट मॉलिक्यूलर मोशन जो है वो सीज कर जाते हैं। उसके बाद है हमारे पास inter conversion of temperature scale. अब इंटर कन्वर्जन हमें पढ़ना है कि अगर हमें सेंटीग्रेड को Kelvin में या Kelvin को Fahrenheit में जो है वो कन्वर्ट करना है तो हम किस तरीके से पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आप इसको देख लें, क्योंकि यहाँ पर सो मैनी वेज आ जाते हैं। आप ग्राफ मेथड को भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप जो है वो आपके बुक के अंदर का जो मेथड है उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हम जो है वो इसको सिंप्लीफाई ही करके पढ़ते हैं और जो हमारे बुक के अंदर एग्जाम्पल्स हैं हम उन्हीं को देख लेते हैं। देखेंगे ये हमारे पास एक वाटर जो है वो टब ले लिया हमने और इसके अंदर हमने दोनों स्केल्स को डिप कर दिया। एक स्केल हमारे पास फॉरेन सेल्सियस का है और दूसरा स्केल हमारे पास fahrenheit का है। तो वाटर का कोई ना कोई टेम्परेचर तो होगा। तो जैसे ही हमने इन दोनों थर्मोमीटर्स को या दोनों temperature scales को जब डिप किया हमने, तो आप देखेंगे ये जो टेम्परेचर इन थर्मोमीटर्स या इन स्केल्स में राइज हुआ है वो पॉइंट सी तक आया है। क्लियर? तो यहाँ पर हम कहेंगे कि ये जो temperature celsius scale के अंदर आया है वो इस वक्त हमारे पास पता नहीं है कि कितने टेम्परेचर है, तो हम इसको रख रहे हैं कि ये हमारे पास टेम्परेचर इन सेल्सियस आ गया है। क्लियर? और सेम इसी तरीके से हम यहाँ पर कर रहे हैं कि यहाँ पर जब हमारे पास टेम्परेचर इन fahrenheit आ गया। अब इस सबको देखते हुए हम क्या कर लेते हैं कि एक जनरल फार्मूला बना लेते हैं, जो कि आता तो हमारे पास आइसोसेलेस ग्राफ्स के अंदर से है, यानी कि ग्राफ बनाते हैं फिर उनके अंदर आइसोसेलेस ट्रायंगल बनता है, फिर वहाँ से हम जो है वो आइसोसेलेस ट्रायंगल के हवाले से जो है वो फार्मूला को ड्राइव करके आते हैं। लेकिन यहाँ पर हमने इस फिगर के अकॉर्डिंग, जो फिगर अभी मैंने आपको यहाँ पर शो की है, इस फिगर के मुताबिक हमने एक जनरल फार्मूला इसका बना लिया है। और वो जनरल फार्मूला हमारे पास क्या है कि scale minus lower point divided by total divisions. अब स्केल हमारे पास देखेंगे टेम्परेचर कहाँ तक राइज हुआ, टेम्परेचर इन सेंटीग्रेड तक। क्लियर? इसको हम माइनस कर देंगे लोअर पॉइंट में से, यानी कि celsius scale का लोअर पॉइंट क्या है, जीरो, और divided by division, Celsius scale की टोटल डिवीजन्स कितनी है, दोनों की, सॉरी celsius scale की टोटल डिवीजन हमारे पास हंड्रेड है, तो फोर सेंटीग्रेड ये हमारे पास क्या आ जाएगा, स्केल यानी कि temperature in centigrade minus zero divided by hundred. Similar way में फॉर fahrenheit, यहाँ पर जो टेम्परेचर राइज हुआ वो हो गया temperature in Fahrenheit minus division, lower point इसका क्या है thirty two divided by divisions कितनी है वन एटी। अब दोनों हमारे पास इस जनरल फार्मूला में हमने इनको पुट कर दिया वैल्यूज़ को। अब दोनों को हमने सेम पॉइंट्स पर रखा हुआ है, यानी कि सेम उस पर आ रहे हैं, तो it means कि हम इनको कंपेयर करेंगे। तो जब हम कंपेयर करेंगे तो ये किस तरीके से आ जाएंगे कि temperature in centigrade minus zero divided by hundred और temperature in Fahrenheit minus thirty two divided by one eighty, ये दोनों आपस में बराबर हो जाएंगे। अब ये होगा कि ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल और टू के टेबल में फाइव टाइम्स हंड्रेड आते हैं और नाइन टाइम्स एटीन आता है, यानी कि टू फाइव ज़ा टेन, टू नाइन ज़ा एटीन, तो ये टू के टेबल से डिवाइड हो जाएंगे, तो it means कि यहाँ पर फाइव बचेगा और यहाँ पर डिनोमिनेटर में नाइन बचेगा। न्यूमरेटर्स हमारे पास जैसे के हैं वो वैसे के वैसे सेम रखेंगे। अब ये चीज़ हमें याद रखने की है अगर हमें कन्वर्जन्स करने हैं तो। अब अगर मुझे यहाँ पर For suppose temperature in Fahrenheit का फॉर्मूला लेना है तो आप देखेंगे नाइन यहाँ पर डिवाइड कर रहा है, वहाँ जाकर मल्टीप्लाई करेगा और थर्टी टू यहाँ पर माइनस कर रहा है इज इक्वल टू के इस तरह जाकर प्लस करेगा। तो टेम्परेचर इन Fahrenheit के लिए जो फॉर्मूला बनेगा वो यहाँ पर देखेंगे क्या बनेगा, नाइन डिवाइडेड बाय फाइव, क्योंकि नाइन ने यहाँ पर डिवाइड कर रहा था, यहाँ का टेम्परेचर इन सेंटीग्रेड के साथ मल्टीप्लाई कर रहा है और ये माइनस का थर्टी टू था, इस तरफ आकर प्लस कर रहा है थर्टी टू से, तो nine upon five multiply by temperature in centigrade plus thirty two equal to temperature in Fahrenheit. Similar way में अगर, अगर मुझे टेम्परेचर इन सेंटीग्रेड मालूम करना है तो आप देखेंगे फाइव यहाँ पर क्या कर रहा है, फाइव यहाँ पर डिवाइड कर रहा है, इक्वल टू के उस तरफ जाकर जब वो क्या करेगा, ये, ये इज इक्वल टू का उस तरफ जाकर मल्टीप्लाई करेगा, तो ये फाइव इस पूरी ब्रैकेट के साथ क्या कर रहा है, मल्टीप्लाई कर रहा है, इसलिए हमने इसको ब्रैकेट में क्लोज कर दिया, क्योंकि फाइव टेम्परेचर इन Fahrenheit से भी मल्टीप्लाई करेगा और फाइव थर्टी टू से भी मल्टीप्लाई करेगा, तो हमने इसको ब्रैकेट में रख दिया ताकि ये शो कर सकें कि ये दोनों के साथ मल्टीप्लाई करना। अब जो है वो अगर जीरो सॉरी सेंटीग्रेड को Kelvin में कन्वर्ट करना है तो अगेन हम जो है वो वही कंपैरिजन वाला फॉर्मूला लेंगे जो जनरल फॉर्मूला था, temperature in centigrade minus lower point जो कि जीरो है डिवाइडेड बाय हंड्रेड, बराबर किसके रख देंगे, Kelvin minus lower point of Kelvin जो कि टू सेवेंटी थ्री है डिवाइडेड बाय हंड्रेड, हंड्रेड हंड्रेड से कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास क्या बचेगा, temperature in centigrade is equal to Kelvin minus two seventy three. Clear. और फिर इसी तरीके से अगर हमें Kelvin करना होगा तो ये माइनस टू सेवेंटी थ्री यहाँ पर प्लस माइनस कर रहा है, इज इक्वल टू इस तरह जाकर प्लस करेगा, तो Kelvin का कन्वर्जन कैसे आ जाएगा कि temperature in centigrade plus two seventy three. जैसे हम करते हैं कि अगर हमारे पास थर्टी थ्री Kelvin सेंटीग्रेड है तो उसमें हम क्या कर देते हैं, plus two seventy three Kelvin जो वो ऐड कर देते हैं तो हमें Kelvin का टेम्परेचर मिल जाता है। सिमिलर वे में अगर Fahrenheit को जो है वो हम Kelvin के अंदर चेंज करें तो Fahrenheit को Kelvin में कैसे चेंज करेंगे, तो देखेंगे temperature in Fahrenheit minus thirty two divided by one eighty बराबर रख देंगे temperature in Kelvin minus two seventy three divided by hundred. अब तक आपको ये बात समझ में आ रही होगी। और फिर हम जो है वो यहाँ से यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास नाइन और यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा फाइव, और फिर हम जो है वो इनको रिप्लेस करते हुए जैसे यहाँ पर हमने ये कन्वर्जेंस की थी, सिमिलर वे में इस तरीके से अगर हमें टेम्परेचर इन Kelvin मालूम करना है तो जो टेम्परेचर इन Kelvin के साथ जो वैल्यूज़ हैं उन्हें शिफ्ट कर देंगे, या अगर हमें टेम्परेचर इन Fahrenheit मालूम करना है तो जो इसके साथ वैल्यूज़ हैं वो शिफ्ट कर देंगे, तो हमें इस तरीके से दोनों जो है वो कन्वर्जेंस मिल जाएंगे। अब यहाँ पर एक चीज़ और नोट करने वाली है, वो ये कि जब चेंज इन टेम्परेचर आएगा तो जितना चेंज इन टेम्परेचर हम देख कर आए ना पीछे स्केल सेम है, सेंटीग्रेड और Kelvin का, तो सेम स्केल होने की वजह से जितना चेंज सेंटीग्रेड में आएगा उतना ही चेंज जो है वो Kelvin में आएगा। मिसाल के तौर पर अगर हम पढ़ रहे हैं कि चेंज इन temperature जो है वो हमारे पास बराबर आया है 20 सेंटीग्रेड के, तो हम कहेंगे कि यही चेंज इन temperature जो है वो अगर हम Kelvin में देखना चाहें तो कितना Kelvin में चेंज होगा, यही Kelvin में भी 20 Kelvin का ही होगा, क्योंकि इन दोनों का स्केल सेम है। हाँ, लेकिन अगर हम कन्वर्जन करेंगे तो फिर ये फार्मूलाज इस्तेमाल करेंगे, ये वाले जो कि यहाँ पर मैं अभी हाईलाइट भी कर रहा हूँ, ठीक है। और इसी तरीके से अगर सेंटीग्रेड और Fahrenheit में अगर चेंज आ रहा है तो इन दोनों का स्केल तो सेम नहीं है, तो जहाँ पर अगर change in temperature one centigrade का आ रहा है तो Fahrenheit में कितना चेंज आएगा, 1.8 Fahrenheit का आएगा, क्योंकि सेंटीग्रेड का जो है वो हमारे पास डिवीजन्स जो है वो 100 है, Fahrenheit की जो डिवीजन्स हैं वो 180 हैं। तो अगर 1 सेंटीग्रेड का चेंज आ रहा है तो Fahrenheit कितना चेंज आ रहा होगा, 1.8 Fahrenheit का। तो ये हमारे पास वो चीज़ें हैं जो कि आपको याद रखनी है जब आप कन्वर्जन करते हैं। यहाँ तक कोई भी क्वेश्चन वगैरह हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, थैंक यू।